RVNL के इस चार्ट को आप दो तरीके से देख सकते हैं। एक, अगर आप नीचे से देखेंगे तो पिछले दो सालों में 300 परसेंट की एक खड़ी तेजी दिखाई पड़ेगी, और दूसरा कि अगर आप इसे ऊपर से देखेंगे तो करीब 30 परसेंट का करेक्शन दिखाई पड़ेगा। अब इसमें दो तरह से लोग भी हैं, एक उन्होंने जो नीचे invest कर रखे हैं, दूसरे जो इसको हाई पे लेके फंसे हुए हैं। और दोनों ही तरह के लोगों का एक क्वेश्चन है कि RVNL में अब आगे क्या करना चाहिए। इस क्वेश्चन का आंसर हम लोग खोजेंगे टेक्निकली और फंडामेंटली, लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर करिए, क्योंकि यह हमारे टीम को अप्रिशिएट करेगा। ये RVNL एक रेल की कंपनी है, PSU है। इसका मार्केट कैप अगर देखेंगे तो 52,000 करोड़ के आसपास दिखाई पड़ेगा। अगर स्टॉक PE देखेंगे तो 36 के पास है, जो इंडस्ट्री PE से अधिक है, ऊपर है, जो महंगा दिखाई पड़ता है। ROCE देखेंगे तो 18 के करीब और ROE 20, 21 के करीब दिखाई पड़ रहा है। तो ROCE और ROE तो ज़बरदस्त है, क्योंकि कोई भी कंपनी जिसका ROE 15% से ऊपर है वो बहुत ही अच्छा काम कर रही होती है। तो ROCE ROE पे ज़बरदस्त दिखाई पड़ रहा है। ये पीर कंपैरिजन करेंगे तो पीर के मुकाबले आप देखेंगे ये थोड़ा महंगा दिखाई पड़ता है, लेकिन एक और चीज़ आप देखेंगे कि इन सब जो पीर आपको दिखाई पड़ रहे हैं इसमें केवल यही कंपनी रेलवे की है, और रेलवे के पास जिस तरह से ऑर्डर बुक है, जिस तरह से इसके पास काम है, इसको थोड़ा सा वैल्यूएशन हाई दिया जा रहा है मार्केट में। सेल्स के अगर नंबर देखेंगे तो यहाँ पे इम्प्रूवमेंट होते हुए दिखाई पड़ रहा है, थोड़ा बढ़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है, और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी ये सिक्स परसेंट पे मेंटेन कर रखा है। EPS में लगातार हम लोग इस इम्प्रूवमेंट देख रहे हैं इसके, और नेट प्रॉफिट में भी आपको इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। शेयर होल्डिंग पैटर्न में आप देखिए तो एफ आईज ने इस दिसंबर क्वार्टर में अपने पोजीशन को बढ़ाया है, स्टेक को बढ़ाया है, डी आईज ने भी अपने स्टेक को बढ़ाया है, और थोड़ी सी पब्लिक की इसमें होल्डिंग कम होते हुए नजर आ रही है। ओवरऑल देखेंगे तो इसके वैल्यूएशन थोड़े महंगे दिखाई पड़ रहे हैं, RVNL के वैल्यूएशन महंगे दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन उस वैल्यूएशन को आप इसके पास जितना ऑर्डर बुक है उससे जस्टिफाई कर सकते हैं। RVNL के वीकली चार्ट को आप देखेंगे तो यहाँ पे कई बार, तीन चार बार आप देखेंगे, मल्टीपल टाइम्स आप देखेंगे कि इस लेवल के पास आके या बाउंस करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। मतलब 235 का ये एक जो लेवल है, यह एक अच्छा सपोर्ट दिखाई पड़ रहा है क्योंकि वहाँ से बार बार बाउंस करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। एक और चीज़, एक और पैटर्न अगर आप इस RVNL के चार्ट पर देखेंगे तो आपको मिलेगा कि इस RVNL के चार्ट पे एक हायर बॉटम का फॉर्मेशन हमें देखने को मिल रहा है और ऐसे ही फॉर्मेशन हमें लग रहा है कि यहाँ पे भी बन सकता है, लेकिन यह फॉर्मेशन इन द मेकिंग है तो अभी आपको वेट करना होगा उस चीज़ के लिए। एक और वीडियो के डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिए, वहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट लिंक मिलेंगे, मेरे सोशल मीडिया के लिंक मिलेंगे और डीमैट अकाउंट ओपनिंग के भी लिंक मिलेंगे, जहाँ से आप चाहे तो डीमैट अकाउंट ओपनिंग कर सकते हैं और हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। एक और ऑब्जर्वेशन अगर देखेंगे तो एक पावर कैंडल आपको दिखाई पड़ेगा यहाँ पे। पावर कैंडल मीन्स वहाँ एक ऐसा कैंडल, ऐसा ग्रीन कैंडल जिस पर ज़बरदस्त वॉल्यूम होते हुए दिखाई पड़ा है और उसके बाद थोड़ा कंसोलिडेशन आपको मिलेगा। फिर देखिए यहाँ पे दो ऐसे कैंडल मिले हैं जिसमें ज़बरदस्त वॉल्यूम हुई है और फिर से कंसोलिडेशन हुआ है। फिर यहाँ पे आप देखें तो ज़बरदस्त दो कैंडल वॉल्यूम के साथ और फिर से कंसोलिडेशन के बाद यहाँ पे दो कैंडल आपको मिलेंगे ज़बरदस्त वॉल्यूम के साथ और इस बार थोड़े से करेक्शन के साथ कंसोलिडेशन और शायद अब ये सेम पैटर्न अगर फॉलो करता है तो फिर से हमें एक अच्छा मूव इस पर देखने को मिल सकता है। कमेंट करके बताइए कि क्या RVNL आपके पोर्टफोलियो में है। इस लेवल को ऊपर जाता है तो आगे कौन से लेवल देखने को मिलेंगे? तो पहले तो 275 के लेवल देखने को मिलेंगे, जहां से यह आप देखेंगे यहाँ थोड़ा रेसिस्टेंस लेके नीचे आता हुआ दिखाई पड़ रहा है। तो इस लेवल को पहले क्रॉस करने की कोशिश करेगा, इसको क्रॉस करेगा तो 300 की तरफ जाएगा, 300 के बाद आपको 350 की तरफ जाता हुआ जो ऑल टाइम हाई का लेवल है उस लेवल की तरफ जाता हुआ दिखाई पड़ेगा। और अगर उस लेवल को भी पार करता है, क्रॉस करता है, तो फिर यह ब्लू स्काई जोन में जाता हुआ दिखाई पड़ेगा।